पितृपक्ष के महीने में अगर सपने में आपको आपके पूर्वज अथवा मृत परिजन दिखाई देते हैं तो यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण संकेत होता है। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हर साल भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि से पितृपक्ष आरंभ होते हैं और आश्विन मास की अमावस्या को पितृपक्ष समाप्त होते हैं। इसे सर्वपितृ अमावस्या कहा जाता है। हिंदू धर्म में पितृपक्ष के महीने का महत्व बहुत अधिक होता है। माना जाता है कि इस दिन सभी पितृगण पितृलोक से पृथ्वी पर अपने परिजनों से मिलने के लिए आते हैं, अर्थात मृत परिजन इस महीने में अपने परिजनों से मिलने के लिए आते हैं। इस महीने में पितरों को प्रसन्न करने के लिए लोग श्राद्ध, तर्पण, पिंडदान आदि कार्य करते हैं। पितरों की आत्मा की शांति के लिए दान धर्म किया जाता है। दोस्तों, हमारे पितृ हमारे परिवार का सुरक्षा कवच होते हैं, इसीलिए अपने पितरों को अर्थात मृत परिजनों को कभी दुखी अथवा अपमानित नहीं करना चाहिए। भगवान shri krishna कहते हैं, जो भी मनुष्य अपने पितरों को प्रसन्न करता है वह जीवन में कभी दरिद्री और दुखी नहीं रहता। पितरों के आशीर्वाद से वह अजेय बन जाता है। वह संसार में कीर्ति और मान सम्मान प्राप्त करता है। दोस्तों, गरुड पुराण में भगवान shri krishna कहते हैं, मृत्यु के पश्चात कुछ लोग स्वर्ग लोक में जाते हैं, वही कुछ नरक में जाते हैं, तो कुछ लोग प्रेत बनकर पृथ्वी लोक पर ही निवास करते हैं। जिन मनुष्यों की अकाल मृत्यु अपघात से अथवा आत्मघात से हो जाती है, ऐसे लोगों का श्राद्ध किए जाने पर भी उद्धार नहीं होता है और वे प्रेत बनकर अपने ही परिजनों को दुख देते हैं। जो लोग अपने पितरों का श्राद्ध नहीं करते हैं, उनके पितरों की आत्माएं भी प्रेत योनि धारण करके उनके घर में निवास करती है और यही प्रेत घर में विविध प्रकार के संकट पैदा करते हैं और परिवारजनों को नाना प्रकार के कष्ट देते हैं। इसी के साथ ही जो लोग अपने पितरों का श्राद्ध करते हैं, उनकी पूजा करते हैं और पितरों के लिए दान करते हैं, उनके पितृ अत्यंत संतुष्ट होकर उन्हें आशीर्वाद प्रदान करते हैं। गरुड पुराण में भगवान shri krishna ने गरुड़ जी को पितृ के संबंध में कई महत्वपूर्ण संकेत बताए हैं, जिनसे मनुष्य को पता चलता है कि उसके पितृ उससे प्रसन्न है अथवा दुखी है। भगवान shri krishna कहते हैं, जब भी पितृ घर में प्रवेश करते हैं अथवा मनुष्य के सपने में आते हैं तो उसे अलग-अलग प्रकार के संकेत देते हैं। यह संकेत मनुष्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। कभी पितृ अपने परिवारजनों की रक्षा हेतु पृथ्वी पर आकर उन्हें संकेत देते हैं, उन्हें भविष्य में आने वाले संकटों के बारे में सूचित करते हैं। वही कुछ संकेत ऐसे भी होते हैं जो शुभ फलदायक माने गए हैं। हमारे पितृ हमें सपनों के माध्यम से संपर्क करने का प्रयास करते हैं, इसीलिए हमें सपनों में उनके द्वारा जो भी संकेत मिलते हैं उसे कभी दुर्लक्ष्य नहीं करना चाहिए।
शास्त्रों में ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण संकेत बताए गए हैं। अगर आपको भी सपने में मरे हुए परिजन दिखाई देते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। इसके साथ ही दोस्तों, हमारे पितृ अदृश्य रूप में भी हमारे घर में प्रवेश करते हैं। इसका प्रमाण गरुड पुराण में मिलता है। भगवान shri krishna कहते हैं, मृत्यु के बाद मनुष्य की जीवात्मा को वायु रूप का शरीर प्राप्त होता है, जो कभी नष्ट नहीं होता है, और इसी वायु रूप में पितृ अपने परिवार से मिलने के लिए आते हैं, किंतु वे मनुष्य को कभी दिखाई नहीं देते हैं। लेकिन उनके होने का एहसास मनुष्य को अनेक प्रकार के संकेतों से हो जाता है। आइए जान लेते हैं भगवान shri krishna के अनुसार सपने में मरे हुए परिजनों को देखने पर कौन से संकेत मिलते हैं। सबसे पहली बात, यदि पितरों का उद्धार नहीं हुआ है, वे प्रेत योनि में ही मृत्यु लोक पर भटक रहे हैं, तो वे पितृ पक्ष के दौरान आवाहन करने पर भूख प्यास से व्याकुल होकर अपने परिवारजनों के घर में प्रवेश करते हैं। यदि सपने में घोड़ा, हाथी, बैल अथवा मनुष्य का विकृत रूप दिखाई पड़े तो समझ जाना चाहिए कि पितरों की मुक्ति नहीं हुई है और वे आपसे अत्यंत दुखी है। दूसरी बात, shri krishna कहते हैं, यदि पितृ पक्ष के महीने में कोई व्यक्ति सपने में खुद को जंजीरों से बंधा हुआ देखता है अथवा सपने में मरा हुआ पूर्वज गंदे मैले वस्त्र पहना हुआ दिखाई पड़े, तो समझ लेना चाहिए कि उस व्यक्ति से उसके पितृ अत्यंत दुखी है और उसको प्रेत योनि प्राप्त हुई है। ऐसा होने पर अपने पितरों की संतुष्टि के लिए दान और श्राद्ध अवश्य करना चाहिए। तीसरी बात, भगवान shri krishna कहते हैं, यदि पितृ पक्ष के महीने में कोई ऐसा सपना आता है जिसमें कोई पशु अथवा जानवर मनुष्य की वाणी में बोलत हुआ दिखाई दे अथवा कुत्ता, बैल, गाय आदि प्राणी मनुष्य की तरह बातें करते हुए दिखाई पड़ते हैं, तो इसका यह अर्थ होता है कि आपके परिजन की आत्मा को शांति नहीं मिलती है, वह इसी लोक पर भटक रहा है। उसकी आत्मा की शांति के लिए उपाय करने चाहिए। अगर सपने में पूर्वज बैल की सवारी करता हुआ दिखाई पड़े तो समझ लेना चाहिए कि पितृ उससे बहुत ही नाराज है। चौथी बात, पूर्वजों को कुछ मांगते हुए देखना। यदि सपने में आपके मरे हुए परिजन आपसे कुछ मांग रहे हैं तो ऐसे सपने को कभी दुर्लक्ष्य नहीं करना चाहिए। इस सपने का अर्थ यह है कि आपके मृत परिजन की आत्मा को मुक्ति नहीं मिली है और वे इसी पृथ्वीलोक पर प्रेत योनि में भटक रहे हैं। आपके पितरों की कोई अधूरी इच्छा रह गई है और जिस कारण से वे मुक्ति प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं। इसके लिए आपको जरूरतमंद लोगों को दान करना चाहिए और अपने परिजन की उस अधूरी इच्छा को पूर्ण करना चाहिए। पांचवी बात, यदि सपने में आपके मृत परिजन आपके सिर पर हाथ फिराते हुए दिखाई देते हैं, इस सपने का अर्थ यह है कि वे आपसे बहुत अधिक प्रसन्न है। इस सपने को बहुत ही शुभ स्वप्न समझना चाहिए। आपके पूर्वज आपको यह संकेत दे रहे हैं कि आपके जीवन में कुछ बहुत ही अच्छा होने वाला है और वे सदैव ही आपके साथ खड़े हैं। छठी बात, पूर्वजों का आपकी तरफ हाथ बढ़ाना।
गरुड पुराण के अनुसार अगर सपने में आपके पूर्वज आपकी ओर हाथ बढ़ाते हुए दिखाई देते हैं तो यह एक शुभ स्वप्न है। आपके पूर्वज आपको यह संकेत दे रहे हैं कि आप जो भी काम कर रहे हैं उससे वे संतुष्ट है और आपको उस कार्य में अवश्य ही सफलता प्राप्त होगी। सातवीं बात, पूर्वजों का अचानक से अदृश्य हो जाना। अगर सपने में आपको आपके पूर्वज दिखाई देते हैं और वे अचानक ही अदृश्य हो जाते हैं तो यह स्वप्न अशुभ माना जाता है। आपके पूर्वज आपको यह संकेत दे रहे हैं कि आने वाले समय में आपके ऊपर कोई संकट आने वाला है और आपको सावधान हो जाना चाहिए। आठवीं बात, सपने में पूर्वजों को क्रोध करते हुए देखना। अगर सपने में आपको आपके पूर्वज क्रोधी अवस्था में दिखाई दे तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके पूर्वज आपसे नाराज है। आप जो भी कार्य कर रहे हैं उसमें आपको नुकसान हो सकता है और वे आपको उस कार्य को न करने की सलाह दे रहे हैं। नौवीं बात, सपने में पूर्वजों को रोते हुए देखना। अगर सपने में आप अपने पूर्वजों को रोते हुए देखते हैं तो यह भी अशुभ संकेत है। आपके जीवन पर कोई बड़ी विपदा आने वाली है और आपके पूर्वज उस विपदा को देखकर दुखी हो रहे हैं और आपको पहले ही उस संकट के बारे में सूचित कर रहे हैं। दसवीं बात है, यदि सपने में आपके पूर्वज स्वस्थ दिखाई देते हैं, उनके मुखमंडल पर तेज दिखाई देता है और उनके वस्त्र चमकीले और सफेद रंग के होते हैं, तो आपके पितरों को मुक्ति मिल चुकी है, ऐसा समझना चाहिए। अगर आपको सपने में आपके पूर्वज दूर आकाश में बादलों पर बैठे हुए दिखाई देते हैं तो यह शुभ संकेत है। आपके पितृ आपसे अत्यंत प्रसन्न है और आपको आशीर्वाद दे रहे हैं। अगर आपके पूर्वज गंदे मैले वस्त्रों में दिखाई देते हैं तो यह अशुभ संकेत होता है। आपके पूर्वजों को बहुत दुख और यातनाएं मिल रही है। तो दोस्तों, इस प्रकार से गरुड पुराण में सपने में पूर्वज दिखाई देने के महत्वपूर्ण संकेतों के बारे में बताया है। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय shri krishna लिखना ना भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का धन्यवाद।